तो हमने गुलाब जामुन बनाने के लिए गिट्स का पैकेट लिया है और ये लगभग 250 ग्राम का है, जो कि 95 रुपीज़ का पड़ता है और किसी भी दुकान पे आसानी से मिल जाएगा आपको। तो चलिए अब इसे हम खोल लेते हैं। इसे बनाने के लिए जो है पैकेट के पीछे इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, आप इसे पढ़ सकते हैं और इसे ईज़िली बना सकते हैं। बहुत जल्दी बन जाता है ये और आसानी से बन जाता है। तो इसे बनाने के लिए या तो आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं और दूध भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं दूध यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इससे बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं गुलाब जामुन। तो थोड़ा थोड़ा करके हम दूध जो है मिला लेते हैं, इसको अच्छे से गूँथ लेते हैं। देखिए अब अच्छे से गूँथ लिया है हमने। तो अब हम ऑयल लगाएंगे हाथ में। आप इसमें लिखा हुआ है कि ऑयल भी लगा सकते हैं, घी भी लगा सकते हैं। तो मैं इसमें ऑयल लगा रही हूँ। अब हम इसको इस तरह से दबा करके, प्रेस करके इसको अच्छे से रोल करेंगे। बिल्कुल अच्छे से इसको गोल गोल बनाना है, बिल्कुल क्रैक नहीं होना चाहिए, नहीं तो गुलाब जामुन में क्रैक हो जाएगा और गुलाब जामुन जो है अच्छे से नहीं बनेंगे, फट जाएंगे गुलाब जामुन। तो आप इस तरह से गोल गोल बनाइए। तो अब फाइनली हमने सभी गुलाब जामुन को इस तरह से गोल गोल करके बना लिया है। आप देख सकते हैं पूरे गुलाब जामुन जो है बन करके रेडी हो चुके हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने तेल जो है चढ़ा दिया है और ये तेल जो है गर्म हो चुका है। हम इसमें एक एक करके गुलाब जामुन जो है डाल रहे हैं फ्राई करने के लिए। तो इस तरह से हम सभी गुलाब जामुन को इसमें डाल देते हैं और फ्राई करेंगे। तो देखिए हमारे गुलाब जामुन जो है फ्राई हो रहे हैं और बिल्कुल अच्छे से कलर आ चुके हैं इसमें। बहुत ही अच्छा दिख रहा है गुलाब जामुन और बहुत ही सुंदर कलर आया है। तो आपको इसी तरह से फ्राई करना है ताकि बहुत ही अच्छा कलर आए गुलाब जामुन का। तो अब ये बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। तो अब मैं इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेती हूँ। इस तरह से हम सभी गुलाब जामुन को एक एक करके बाहर निकाल लेंगे। तो हम इसी तरह से सभी गुलाब जामुन को फ्राई करेंगे, डीपली फ्राई करेंगे, उसके बाद से हम इसे निकाल लेंगे। तो अब हम इसका चाशनी तैयार करते हैं। चाशनी बनाने के लिए हमें सबसे पहले पानी चाहिए और पानी जो है हमारे गुलाब जामुन की क्वांटिटी के हिसाब से होना चाहिए। हम इसमें तीन कटोरी शक्कर ऐड कर रहे हैं क्योंकि गुलाब जामुन जो है 40 से 50 गुलाब जामुन आसानी से बन रहे हैं 250 ग्राम के गिट्स पैकेट से। तो इतना गुलाब जामुन 40 से 50 गुलाब जामुन बनाना है तो हमें शुगर सिरप भी ज़्यादा चाहिए, तो हम थोड़ा ज़्यादा शुगर सिरप बनाएंगे। तो ये जो है बन करके रेडी हो गया है। थोड़ा सा मुझे इसमें शक्कर की कमी लगी, मिठास थोड़ा कम था, तो मैं इसमें एक कटोरी शक्कर और ऐड की हूँ। अगर आपको कम शक्कर या कम मीठा पसंद हो तो आप कम ही यूज़ करें। तो अब देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा शुगर सिरप बन करके तैयार है, चाशनी जो है बन करके तैयार हो चुकी है। हम जो है पूरा गुलाब जामुन जो है गर्म चाशनी में इसमें डाल देते हैं। गुलाब जामुन डालने के बाद हम इसे एक घंटे के लिए ढक करके ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो एक घंटे हो गए हैं, अब मैं इसे खोल करके देख लेती हूँ। तो देखिए गुलाब जामुन जो है फूल करके बड़े साइज़ के हो गए हैं, ये जस्ट डबल हो जाते हैं, दोगुना हो जाते हैं अपने साइज़ के। तो बहुत ही टेस्टी और यमी गुलाब जामुन जो है बन करके तैयार हो चुके हैं। तो आप इसे खाइए और खिलाइए।